पहला सवाल है, हाल ही में जारी एशिया पावर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की जो रैंक है वह है तीसरी। ऑस्ट्रेलियाई थिंक टैंक लोबी इंस्टीट्यूट द्वारा जो यह रैंक है यह रिलीज किया गया है, जिसमें कि अमेरिका पहले स्थान पर, चीन दूसरे स्थान पर तथा जो भारत है वह तीसरे स्थान पर है। हाल ही में रिलीज किए गए कुछ प्रमुख इंडेक्सों को देख लिया जाए तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में जो है फिनलैंड टॉप पर है और इंडिया का स्थान एक सौ छब्बीसवां है। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2024 में भारत एक सौ सोलहवें नंबर पर, जबकि टॉप पर जो है वह आइसलैंड है। जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 में भारत की भारत का जो स्थान है वह है एक सौ उनतीस तथा टॉप पर जो राज्य मतलब देश है वह है आइसलैंड। करप्शन इंडेक्स 2024 में जो सोमालिया है वह टॉप पर है, जबकि भारत का स्थान तिरानवेवां है तथा ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में टॉप पर स्विट्जरलैंड है और भारत का स्थान जो है वह चालीसवां है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स जो 2024 में जो भारत है वह अड़तीसवें नंबर पर है और सिंगापुर इसमें टॉप पर है। प्रेस प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में नॉर्वे टॉप पर तथा भारत इसमें वन एक सौ उनसठवें स्थान पर है। अगला सवाल है कि मनकिडिया समुदाय को हाल ही में किस राज्य ने विशेष आदिवासी समूह का दर्जा दिया है? तो यह दिया है ओडिशा ने। ओडिशा जो है इसकी राजधानी भुवनेश्वर है। मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी, राज्यपाल रघुवर दास तथा नेशनल पार्क में भीतरकनिका तथा सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान है। झीलों में चिल्का झील यहाँ की प्रमुख झील है। उड़ीसा से संबंधित करंट अफेयर में भारत की पहली सिलिकॉन कार्बाइड सुविधा का उद्घाटन जो है उड़ीसा में किया गया। भारत का पहला 24 घंटे चलने वाला अनाज एटीएम जो है उड़ीसा में खोला जाएगा। विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा पुरी में शुरू हुई है तथा कामकाजी महिलाओं के लिए मासिक धर्म अवकाश को लागू करने वाला उड़ीसा जो है यह तीसरा राज्य बना है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मुर्मू ने ऐतिहासिक उदयगिर की गुफाओं का उद्घाटन किया है तथा उड़ीसा की प्रसिद्ध कटारूपी कटक रूपी ताराकाशी को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। अगला सवाल है कि श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो यह ली है डॉक्टर हरिनी अमर सूर्या ने। इकतालीसवें भारतीय तटरक्षक बल कमांडरों के सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो यह किया है राजनाथ सिंह ने।
विश्व फार्मासिस्ट दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 25 सितंबर को। किस राज्य का जिंजी किला यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों के लिए नामांकित किया गया है? तो यह नामांकित किया गया है तमिलनाडु का। तमिलनाडु जो है इसकी राजधानी जो है वो चेन्नई है। एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री तथा राज्यपाल यहाँ के आर एन रवि हैं। तमिलनाडु से संबंधित करंट अफेयर को देख लिया जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु के बी ओ सी पोर्ट पर तुकी तूतीकोरिन इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल का उद्घाटन किया है तथा तमिलनाडु के के पी श्याम निखिल भारत के पच्चीस पचासीवें जो है वह शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं। तमिलनाडु में जंपिंग स्पाइडर की नई प्रजाति खोली गई है तथा खोजी गई है तथा दूसरा सबसे बड़ी तितली की प्रजाति जो है वो मदुरई में खोजी गई है। जहरीली शराब पीने से कम से कम अड़तीस लोगों की मौत हो गई है, यह तमिलनाडु में ही हुई है तथा भारत का पहला बहुराष्ट्रीय वायु अभ्यास तरंग शक्ति का आयोजन जो है यह तमिलनाडु के सुलार में किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमान किसने संभाली है? तो यह संभाली है सुनीता विलियम्स ने। किस देश में हिजबुल्लाह पर इजरायली हवाई हमलों में चार सौ बानवे लोगों की मौत हुई है? तो यह हुई है लेबनान में। किस बॉलीवुड निर्माता को ब्रिटेन की संसद में सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है विनोद बच्चन को। भारत सरकार ने पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर निर्माण संयंत्र शक्ति स्थापित करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो यह किया है अमेरिका के साथ में।